नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज 12 अक्टूबर है और आज का दिन हम भारतवासियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण का दिन है। आप लोग आज के दिन की कुछ खास जानकारी प्राप्त करेंगे, जिसमें सूचना अधिकार अधिनियम एक महत्वपूर्ण अधिनियम है, जो हमें सरकार से सूचना मांगने की जानकारी प्राप्त करने का एक मौलिक अधिकार दिया है। तो इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आप लोग जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अब सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं भ्रष्टाचार से संबंधित भिन्न भिन्न बिंदुओं पर चर्चा करता आ रहा हूँ तथा RTI के माध्यम से लोकायुक्त कार्यालय, लोक शिकायत, लोकपाल या अन्य विधि द्वारा भ्रष्टाचार के खिलाफ हम लोग किस प्रकार शिकायत करेंगे, इसकी जानकारी देता रहता हूँ। चलिए आज RTI से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करेंगे। सत्यमेव जयते सूचना अधिकार अधिनियम की कुछ महत्वपूर्ण बातें। RTI act 2005, right to information 2005 पहला है। 12 अक्टूबर 2005 आज के दिन ही भारत की जनता को अपने सरकार से जानकारी मांगने का अधिकार दिया, जिसे सूचना का अधिकार कहा जाता है। इसका प्रयोग करें। दूसरा, भारत के प्रजातांत्रिक देश है, जहां जनता की देश, जनता ही देश का असली मालिक है। इस प्रकार RTI भारत की जनता का मौलिक अधिकार है। हम आम जनता के पैसे से ही देश की अर्थव्यवस्था चलती है और हमारे पैसे से ही देश के कार्यरत लोक सेवक को वेतन के रूप में दी जाती है। तीसरा, जनता अपने अधिकार को जानने एवं अपने लोक सेवक से हिसाब के रूप में बराबर RTI के माध्यम से जानकारी लेते रहें कि हमारे लोक सेवक देश में कैसे काम कर रहे हैं, हमारे देश की सरकार क्या-क्या कर रही है। चौथा, हम आम जनता के मन में भ्रम पैदा कर दिया गया है कि वे सीओ साहब हैं, एसपी साहब हैं, डीएम साहब हैं इत्यादि, लेकिन ये सभी साहब नहीं, हमारे लोक सेवक हैं। इसे जनता की सेवा करने के लिए नियुक्त किया गया है, न कि जनता के पैसे को मनमानी ढंग से लूटने के लिए। इस कारण हम सभी को अपने लोक सेवक से हर माह RTI के माध्यम से हिसाब लेते रहना चाहिए। पांचवा, भारत में भ्रष्टाचार चरम पर है। हम आम जनता जब तक जागरूक होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ RTI का प्रयोग नहीं करेंगे तो देश से भ्रष्टाचार न तो नेता हटा सकता है, न ही कोई सरकार या कोई पदाधिकारी। हम आम जनता एक साथ जब तक इसके खिलाफ नहीं लड़ेंगे तब तक देश से भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो सकता है। जय हिंद। आशा है आप लोग भी आज RTI से संबंधित महत्वपूर्ण 12 अक्टूबर की तिथि है, जिसे हम सभी भारतीयों को, हम सभी आम जनता को इसके प्रति जागरूक होकर हर भारतीय को हर कार्यालय से किसी न किसी रूप में उसे RTI लगाकर अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए हिसाब लेते रहना चाहिए। जिन लोक सेवक को छोड़ दिया जाता है, कहने का तात्पर्य है आपके घर में यदि कोई लोक सेवक है, नौकर हैं, उसे आप निगरानी ठीक से नहीं करेंगे तो वो मनमानी करने लगते हैं। इसलिए अपने लोक सेवकों से समय समय पर हिसाब ज़रूर लें। तो हम हिसाब लेने के अधिकार को ही सूचना का अधिकार अधिनियम कहा जाता है, जो भारत में एक मौलिक अधिकार है। इसलिए अधिक से अधिक इसे प्रयोग करें और एक दूसरे को जानकारी अवश्य दें और इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हर भारतीय, हर किसी को अपने अधिकार के बारे में, अपने कर्तव्य के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके और वे अपने लोक सेवक से हर माह हिसाब ज़रूर ले सके। जय हिंद।